नमश्कर दोस्तों 2017 के लिए तुला राशी का क्या होगा तुला राशी वालों के लिए यह साल किस तरह से अच्छा हो सकता है या फिर बुड़ा होका चारिए इस वीडियो के दोराण तुला राशी वालों के लिए यदि आपके राशी तुला राशी है तो यह साल आपके लिए बहुत सारी खुश्या ले कराने वाला है क्योंकि इस साल में आपको बहुत सारे लाव मिलेंगे नौकरी से संबदित भी आपको बहुत सारे पुश्रिटी मिल सकती है या फिर आप प्रवट होने के साथ साथ आपको धन की प्राप्ति भी हो सकती है। आपका जीवन को मिलाकर अच्छा रहेगा और ये साल आपके जीवन में खुश्या देखकर आएगा। और आपके परिवार से संबदी देखा जाए तो आपका जो भी धम खर्च होगा परिवार में किसी की बिमार होने की वज़ा से ही खर्च हो सकता है। वरना आपके जीवन में कोई भी समस्या आने के चांस नहीं लगते। और यदि आप विध्यारती हैं और विध्यारती हैं तो आप मेहनत कर रहे होंगे अपनी पड़ाई को लेकर तो आप मेहनत कर रहे हैं तो उसके लिए भी आपको अचुक फाल देने वाले हैं इस साल के आपके नतीजे कुछ अच्छे मिलने वाले हैं क्या पता आपके जीवन में उच्छी सिक्षा प्राप्त हो जाए या फिर आपके जीवन में कुछ अच्छी ही जीवन सहकारी आजाए जिससे आपको नौकरी मिलने के जादा चांसिस है यदि आप नोकरी के लिए तयार कर रहे हैं तो तयारी करने के इस साथ साल कुछ उपायों को भी अपनाते चरें आप सुभा उटकर सूरज को चल देना बिल्कुल ना बुले क्योंकि जो भी तुलाराशी वाले वैती हैं उनकी सुरे भगवान को ज़्यादा ही पूझनिये माने जाते हैं यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन में कोई भी समस्या ना आए तो आप सुरज भगवान को चल देना बिल्कुल ना बुले क्योंकि इस सार में यदि आप चाहते हैं कि आपकी जीवन में कोई भी परिशानी ना आए सारे समस्या दूर हो जाएं तो आप इन काले को करते हुए जाएं और आप अपने परिशन को बिल्कुल भी करना ना छोड़े प्रेम संबंद यदि आप प्रेम संबंद बनाने के चकर में हैं या फिर आप किसी से प्यार करते हैं तो इस बार आप थोड़ी सा तकता जरूर बढ़ते हैं क्योंकि यदि आप जिसे आप प्यार करते हैं तो थोड़ी सी नोग जोग से बहुत लंबी खिचाब और या फिर लड़ाई भी हो सकती है तो इस साल में थोड़ा सा बच कर रहे हैं और साधी सुदर लाइफ वालों के लिए तो जिन्दगी में थोड़ी बहुत परिशानी आने ही वाली है यदि आपकी शाड़ी हो चुकी है और आपकी राशी तुला राशी है तो अपने पाटर के साथ सामझ जलसे जरूर बनाए रखें क्योंकि इस साल में नोग जोग के साथ पहुत जादा बात भीगड सकती है आप अपने पाटर के साथ जादा समय नहीं बिता पाएंगे क्योंकि इस साल आपका फोह जादा बिजी होने वाला है और आपका स्वास्ते को लेकर थोड़ी सतकता बरतें क्योंकि आपका स्वास्ते भी थोड़ा बिगड सकता है तो यदि आप अपने स्वास्ते को ध्यार रखते हैं तो वहें आपके जीवन को और भी ज़्यादा खुशनुमा बना देगा तो उसके लिए आप थोड़े से उपाई हैं आप कर सकते हैं सनिवार के दिन काली डाल, काला कपड़ा किसी को भी तांड कर दे ऐसा करने से भी आपके जितनी भी सवस्या हैं बेहतूर हो जाएंगी और यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन में कोई भी परेशानी ना आए और ये साल आपका बहुत अच्छा जाए तो आप हर संडे को मगवाल सुरे के पुजा करना ना भूले ऐसा करने से भी खुशे आपकी तोगनी हो जाएंगी तो तुलाराशी वालों के लिए ये साल 2017 बहुत ही अच्छा रहने वाला है थोड़ा सा अपना खयाल रखे और मेरी इस वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले